Hello friends, welcome back to Lovely's Rasoi. तो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं सहजन और सोया चंक्स की ये सब्जी। तो दोनों सब्जियां अपने आप में बहुत ही गुणकारी हैं, तो इनकी जानकारी आप गूगल से चेकआउट कर सकते हैं। तो ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को LIKE। और चलिए बनाना इसको हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने देखिए सहजन को ले लिया है और सोया चंक्स, टमाटर। तो सहजन को मैंने छील करके sahjan की फली को और इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में कट करके तैयार कर लिया है। इसके बाद मैंने 100 ग्राम सोयाबीन यहाँ पे लिया है। तो इसको हमको पानी में भिगो लेना है और जो टमाटर लिया है उसकी हमको प्यूरी बना लेना है। तो चलिए सबसे पहले हम सोयाबीन को इसको भिगो लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी ले लिया और पानी में हम सभी सोयाबीन को डाल देते हैं। अगर आप चाहें तो इसको पानी में बॉयल भी कर सकते हैं गैस पे रखकर, तो उससे भी जल्दी से बॉयल हो जाता है। लेकिन हम इसी तरह से इसको 10 मिनट दोस्तों छोड़ देंगे। 10 मिनट में अच्छे से ये फूल जाता है। और यहाँ पे मैंने गैस पे रख ली है कढ़ाई। तो कढ़ाई में चलिए हम डाल देते हैं तेल। तो यहाँ पे हम लेंगे सरसों का तेल। आप जो भी ऑयल पसंद करते हैं उसको आप यहाँ पे ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है। तो यहाँ पे तेल गर्म होते ही मैंने जो सहजन लिया था उसको मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसको हम बराबर चलाते हुए अच्छे से हमको इसमें भून लेना है। तो ये भूनने में ही आधा पक जाता है लगभग। तो इसको बराबर हम चलाते हुए और अच्छे से इसको भून लेना जब तक इसमें थोड़ा सा कलर ब्राउन नहीं आ जाएगा। तो हम बराबर इसको भूनेंगे। और यहाँ पे देखेंगे इसमें कलर आने लगा है। तो लगभग भूनते हुए मुझे 5 मिनट हो गया था। 5 मिनट में इसने अच्छे से ये भुन गया है। और यहाँ पे मैंने सभी सहजन को दोस्तों निकाल लिया है। इसके बाद जो मैंने सोया चंक्स को भिगो करके रखा था उसको पानी से निकाल कर निचोड़ करके और उसको भी कढ़ाई में डाल कर हम अच्छे से इसको भी फ्राई कर लेते हैं। तो इसको बराबर चलाते हुए हमको फ्राई कर लेना है जब तक इसमें कलर नहीं आ जाएगा और अच्छे से ये भुन करके तैयार नहीं हो जाएगा, तब तक इसको हम बराबर भूनते रहेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये भी अच्छे से भुन करके तैयार हो गया है। तो यहाँ पे इसको भी हम अच्छे से निकाल लेंगे सभी सोया चंक्स को। और बढ़िया सा यहाँ पे ये कलर आ चुका है इसमें। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। और उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डाल देते हैं, 1 चम्मच। और तेल को गर्म होते ही यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। और हींग डालने के बाद यहाँ पे डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा। और इसको हल्का सा हमको भून लेना है। तो देखिए जीरा वगैरह भुन गया है। यहाँ पे हमको क्या करना है, एक बड़े प्याज को मैंने बारीक काट करके ले लिया है और इसको डाल के हमको अच्छे से भून लेना है। तो गैस की फ्लेम जो है ना हमको मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम पे अच्छे से कलर आने तक इसको हमको पका लेना है।
तो देखिए हल्का हल्का सा कलर यहाँ पे आ गया था और यहाँ पे हम डाल देते हैं दो हरी मिर्च को कटा हुआ और अदरक और लहसुन को मैंने कूट करके ले लिया है। अगर पेस्ट है तो आप पेस्ट भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको बराबर हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे ब्राउन होने तक। तो इसको यहाँ पे भुनने देते हैं। यहाँ पे हम बना लेते हैं मसाला। तो आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ले लिया, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ले लिया यहाँ पे रेड चिली पाउडर और आधा चम्मच किचन किंग मसाला ले लिया है। तो यहाँ पे पानी डाल देते हैं। पानी डाल के इसको बढ़िया सा घोल बना करके हमको तैयार कर लेनी है। तो आज हम ड्राई मसाले नहीं डालेंगे क्योंकि ड्राई मसाले अगर थोड़ी सी भी फ्लेम तेज़ होती है तो जल जाते हैं। तो चलिए मैंने ये मसाला बना के तैयार कर लिया है। और दोस्तों यहाँ पे प्याज भी अच्छे से भुन करके तैयार हो गया है। तो चलिए हम मसाले को ले लेते हैं और इस मसाले को हम यहाँ पे डाल देते हैं। और मसाला डालने के बाद इसको बढ़िया सा हमको पका लेना है अच्छे से। जब तक इसमें से तेल रिलीज नहीं होता हो जाएगा तब तक हम इसको बराबर पकाते रहेंगे। तो चलिए अच्छे से इसको हम पकने देते हैं मसाले को। और यहाँ पे मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से पक करके तैयार हो गया। तो देखिए मसाले का कलर भी चेंज हो गया और तेल भी इसमें से बिल्कुल अलग हो गया है। तो चलिए अब हम लेते हैं जो मैंने टमाटर को पीस करके रखा था मिक्सी में, उस टमाटर को यहाँ पे हम डाल देते हैं। और इस टमाटर को भी डाल के अच्छे से हमको यहाँ पे दोस्तों मिला लेना है। तो देखिए कलर कितना बढ़िया है, टमाटर भी हमारा अच्छे से लाल था। और बस इसको मैंने मिक्स कर दिया और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम इसको कवर करके पका लेंगे। दो से तीन मिनट इसको कवर करके पकाना है हमको। तो यहाँ पे ये पक करके मसाला तैयार हो गया है। एक दो बार इसको मैंने अच्छे से चला दिया था और ये मसाला हमारा परफेक्ट बन करके दोस्तों तैयार हो गया है। तो कलर बहुत ही ज़बरदस्त आया है मसाले का। और अब चलिए हम ले लेते हैं जो मैंने सोया चंक्स को भून करके रखा था, तो पहले हम डाल देते हैं इसी को। और चलिए डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिला देंगे ताकि मसाले की कोटिंग अच्छे से हो जाएगी। और यहाँ पे स्वाद के अनुसार हम नमक भी डाल देते हैं और बढ़िया सा इसको हम मिला लेते हैं। तो मसाले की कोटिंग अच्छे से यहाँ पे हो गई है। और अब हमको क्या करना है, अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो सहजन को हम अभी नहीं डालेंगे इसमें। तो यहाँ पे डेढ़ कप हम पानी ले लेते हैं। तो आप ग्रेवी जितनी रखें उसी हिसाब से आप यहाँ पे पानी लें। तो मुझे बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखनी है, हल्की सी ग्रेवी वाली हम सब्ज़ी बना करके तैयार करेंगे। तो बस मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिला दिया है और मिलाने के बाद इसको हम पाँच से सात मिनट अच्छे से पका लेंगे। तो चलिए इसको हम कवर कर देते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे पाँच से सात मिनट हो चुका था और ये अच्छे से सब्ज़ी पक करके तैयार हुई है। तो देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं सोया चंक्स का साइज़ भी यहाँ पे डबल हो गया है। तो अच्छे से ये पक करके तैयार हो गई है। तो अब जो मैंने सहजन को फ्राई करके रखा था उस सहजन को हम यहाँ पे डाल देंगे। तो चलिए हम सहजन को डाल देते हैं। तो दोस्तों मैंने इसको तेल में भी काफ़ी अच्छे से कुक कर लिया था, इसलिए हमको बहुत थोड़ी देर इसको पकाना है। यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी डाल दी है और आधा चम्मच यहाँ पे हम डाल देंगे गरम मसाला, क्योंकि मैंने पहले नहीं डाला था। और इसको डालने के बाद चलिए हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं ताकि मसाला और कसूरी मेथी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने अच्छे से मिला लिया है और यहाँ पे ग्रेवी भी बहुत ज़्यादा नहीं है। अब इसको हम लगभग तीन मिनट कवर करके फिर से हम इसको पका लेंगे। तो चलिए हम पकने देते हैं तीन मिनट और यहाँ पे। और यहाँ पे दोस्तों तीन मिनट हो चुका था और ये देखिए अच्छे से सब्ज़ी हमारी पक करके परफेक्टली तैयार हो गई है। तो सहजन भी काफ़ी अच्छे से पक गया है और सोया चंक्स तो पहले से ही अच्छे से पका हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे डाल देते हैं हरा धनिया। तो थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में हरा धनिया हम यहाँ पे डालेंगे तो इसका टेस्ट अच्छा लगता है। और फिर से इसको हम मिला देते हैं और मिलाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमको गैस को बंद कर देना है। और गैस को बंद करने के बाद हम इसको कवर करके लगभग पाँच से सात मिनट छोड़ देंगे। उसके बाद आपको हम सर्व करके यहाँ पे दिखाएंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने सर्विंग प्लेट ले ली है और यहाँ पे हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो सब्ज़ी का कलर भी आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग आया है और देखने में बहुत ही टेस्टी लग रही है। तो देखिए सब्ज़ी हमारी ये बन करके सहजन की बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो ये हज़ारों गुणों वाली सब्ज़ी हमारी रेडी है। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा यहाँ पे ये सब्ज़ी कैसी आपको लगी है। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया यहाँ पे डाल दिया है ऊपर से। और इसके बाद हमको इसको रोटी चावल जिससे भी आप पसंद करते हैं उससे इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। और न्यू है तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक और सब्ज़ी हमारी कैसी बनी कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye friend, thanks for watching. अपना और अपनों का ख्याल रखें।